इस रोड में इतना जादा मॉबिल गर गया है कि अभी तक में मेरे देखते देखते में कम से कम आठ से दस बाइक्स अभी तक गिर चुके हैं और यह एक बहुत बड़ा टेंजर जोन बन चुका है यहाँ पर किसी का भी बहुत बड़ा हाथसा हो सकता है या ऐसा बड़े गड़ियों के पीछे में या गाड़ियों के नीचे में आ सकते हैं और वो किसी का भी बहुत बड़ा हाथसा हो सकता है यहां पर से अभी procession देखते हुए गई है और PCR यहां पर आई हुई थी देखी और देख करके वो आगे क्यों चली गई है वहाँ देख सकते हैं वह बस की जस्टो साइट में खड़ी विए पीस है पुलीस वाले खड़े हुए हैं लेकिन अभी तक कोई अक्शन्स देखने को नहीं मिला है क्योंकि यहां पर एक बस की पीछे में एक मॉबिल का जार था जो लिक कर गया था और जिसके कारण से यह पुरा रोड में मॉबिल जोन बन गया है जैसे कभी भी बड़ा हाथसा हो सकता है लोग गिर रहे हैं उन्हें अभी तक तो ऐसे ज़्यादा चोट नहीं आए हैं लेकिन गाड़ी स्किट होने कारण से सब गिर रहे हैं तो ऐससे समय में क्या करना चाहिए लोगों को यह सतकता बहुत जरूरी है अब देखा जाए कि वह पीचियार कितने दिर में एक्सेंस लेती है और इस प्रॉब्लम का स्वेशन निकलता है अब बहुत ही जादा खट्रा हो गया है कभी भी कोई भी गिर सकता है अब देखने जा रहे हैं अब देख सकते हैं अब ब्लाक हो गया इस बीच बीच में विस्टर मफोल सब्सक्राइब को दिया गया ताकि लोग अब तक आसे कुछ भी देखने को नहीं मिला है यहां पर कितने सारे लोग अब तो गिर चुके हैं यह का नहीं जा सकता है क्योंकि यह कांटट वोली बस्तेंड की और सी यह बस निकली है जिसे कारण से दूरा मोबिल रोड में आ गया है और काफी सारे लोग गीरे हैं मेरे सामने में यहां पर मैं देखा यहां पर से दस कम से कम गिर रहे हैं तो यह सब बहुत बड़ा कारण बन जाता है एक्सिडेंट का अब काफी देज से भी जा रहे हैं जिसे कभी भी गिर सकते हैं कर दो